गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप सभी? आज हम political science plus one class का जो थर्ड लेसन है वो करने जा रहे हैं, इलेक्शन एंड Representation. हमारी सेकंड बुक है Indian Constitution at Work, उसमें ये लेसन है। तो चलिए आज शुरू करते हैं आज का लेसन। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास सामने जो इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। तो इसमें introduction, have you ever played chess? बच्चों, क्या कभी आपने चेस का गेम है शतरंज, वो कभी खेला है? What have would happen if the black knight suddenly started moving straight rather than two and a half square? क्या होगा जो उसमें एक काला घोड़ा होता है, अगर वो ढाई घर चलने के बजाय सीधा चलने लगे तो क्या होगा? और what would happen if in a game of cricket there were no umpire? और फिर अगर क्रिकेट का गेम की बात करें एग्जाम्पल में, अगर गेम का निर्णय करने के लिए वहाँ पे क्रिकेट में कोई एम्पायर ना हो तो क्या होगा? In any sport, in any sport we need to follow certain rules. हर गेम में हमें कुछ नियम है, उनका पालन करके उनको गेम को खेलना होता है। Change the rules and the outcomes of the game would be very different. अगर गेम के नियम बदल दिए जाएँ तो जो परिणाम है उसका, कौन जीता कौन हारा, तो वो परिणाम है, आउटकम है जो उसका, वो बिल्कुल अलग होगा। Similarly a game needs an impartial umpire whose decision is accepted by all the players. उसी तरीके से एक गेम में एक इम्पार्शियल एम्पायर होना चाहिए, मतलब ऐसा एम्पायर जो निष्पक्ष निर्णय लेता हो, इम्पार्शियल एम्पायर होना चाहिए। Whose decision is accepted by all the players, जिसका जो निर्णय है गेम के सभी प्लेयर्स को मान्य हो। The rules and the umpire have to be agreed upon before we begin to play a game. नियमों के अनुसार उस गेम को, उस गेम में जो नियम है हमें और एम्पायर को उस गेम को शुरू करने से पहले गेम के सभी नियमों पर अपनी सहमति बनानी पड़ेगी। What is true of a game is also true of elections. प्यारे बच्चों, जिस तरीके से एक गेम के बारे में जो बात सच है कि इसके कुछ रूल होने चाहिए और रूल के लिए लागू करने के लिए उनका एम्पायर होना चाहिए, वो भी निष्पक्ष। ठीक उसी तरीके से जो इलेक्शंस होते हैं उनमें भी ये बात ज़रूरी है। इलेक्शंस में जो नियम होते हैं वो निष्पक्ष रूप से लागू होने चाहिए। तो यहाँ पे जो हमारे लेसन का टाइटल है इलेक्शन एंड Representation. इलेक्शन क्या होते हैं? चुनाव, जिसमें हम जनता है जो किसी देश के नागरिक का कोई डेमोक्रेटिक कंट्री है, उस डेमोक्रेटिक की जो जनता है वो अपने देश को चलाने के लिए एक सरकार का निर्माण करती है। डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में ये मतदान के द्वारा किया जाता है कि जनता मतदान करके अपने प्रतिनिधियों को चुनती हैं और वो प्रतिनिधि उस उनका शासन चलाते हैं, उनके देश का शासन चलाते हैं। लेकिन जो इलेक्शंस के कुछ रूल होते हैं, कुछ नियम होते हैं, ठीक जैसे किसी खेल को खेलने के लिए उसके नियम होते हैं, खेल में जीत हार किस चीज़ पे निर्भर करती है? वो निर्भर करती है निष्पक्ष निर्णय पर, एम्पायर के निर्णय पर, निष्पक्ष निर्णय पर। उसी प्रकार से चुनाव कौन जीता कौन हारा, ये बात किस पर निर्भर करती है? चुनाव आयोग पर निर्भर करती है। जिस प्रकार से गेम में एक एम्पायर भूमिका निभाता है, ठीक उसी तरीके से इलेक्शंस के दौरान जो चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन है, वो ये भूमिका निभाता है। Representation, Representation मतलब जनता के प्रतिनिधि। अब क्या होता है डेमोक्रेटिक कंट्री में कि जो सारे के सारे निर्णय हैं वो जनता के द्वारा लिए जाते हैं, लेकिन जब जनता लाखों की संख्या में हो तो निर्णय जनता के प्रतिनिधि है, जो जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनती है, जो संख्या में कम होते हैं, उनके लिए जनता की तरफ से निर्णय लेना आसान होता है, क्योंकि वे जनता की राय का प्रतिनिधित्व करते हैं, उसको रिप्रेजेंट करते हैं। There are different rules और systems of conducting elections. Elections को कंडक्ट करने के लिए बहुत सारे अलग-अलग रूल होते हैं, अलग-अलग नियम होते हैं हर सिस्टम में इलेक्शंस को कंडक्ट करने के लिए। The outcome of the election depends on the rules we have adopted.
इलेक्शन का आउटकम क्या है, मतलब चुनाव का परिणाम क्या है, वो किस चीज़ पर निर्भर करता है? उन नियमों पर निर्भर करता है जो चुनाव के लिए नियम निर्धारित किए गए हैं। We need some machinery to conduct the elections in an impartial manner. चुनावों को निष्पक्ष तरीके से करवाने के लिए हमें एक मशीनरी की ज़रूरत होती है जो उचित तरीके से काम कर सकें। Since these two decisions need to be taken before the game of electoral political politics can begin, these cannot be left to any government. That is why these basic decisions about elections are written down in the constitution of a democratic country. चुनाव का जो परिणाम है वो हमेशा याद रखना चाहिए कि वो इस चीज़ पर निर्भर करता है कि हमने उस चुनाव को करवाने के लिए कैसे नियम बनाए हैं। हमने चुनाव को निष्पक्ष ढंग से कराने के लिए एक मशीनरी भी चाहिए। हालांकि ये दोनों निर्णय चुनाव, चुनावी राजनीति का खेल शुरू होने से पहले ही किए जाने ज़रूरी हैं। इसलिए इन्हें सरकार पर छु-, नहीं छोड़ा जा सकता कि सरकार खुद अपने लिए अपना इलेक्शंस कंडक्ट कराएगी। चुनाव के बारे में इन निर्णयों को किसी लोकतांत्रिक देश में उसके संविधान में ही लिख दिया जाता है और भारत के संविधान में भी इस व्यवस्था का पूरा प्रावधान किया गया है कि कोई गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट पे इलेक्शंस नहीं छोड़े जा सकते क्योंकि ये तो सरकार को बनाने के लिए है, सरकार चुनाव, सरकार का चुनाव किया जाता है पब्लिक के द्वारा। तो इसलिए नहीं है कि ये जनता पे निर्णय छोड़ दे, सरकार पे निर्णय छोड़ दिया जाए, बल्कि लोकतांत्रिक देश में ये जो हम उस दे, देश का संविधान होता है उस डेमोक्रेटिक कंट्री के संविधान में ही ये नियम है। पहले ही इलेक्शंस कैसे कराए जाएंगे, सरकार कैसी बनाई जाएगी, कैसे जनता के प्रतिनिधि चुने जाएंगे, ये सारा का सारा संविधान में पहले से लिखित होता है। In this chapter, we shall study the constitutional provisions regarding elections and representation. We shall focus on the importance of the method of election chosen in our constitution and the implications of the constitutional provisions regarding impartial machinery for conducting elections. We shall also look at some suggestions for amending the constitutional provisions in this respect. After regarding this chapter, after reading this chapter, you would understand Different methods of election, the characteristics of the system of election adopted by our country, in our country, the importance of the provisions for free and fair elections and the debate on electoral electoral reforms. तो इस लेसन में हम जो स्टडी करेंगे वो हमें हमारे देश में किस तरीके से चुनाव किए जाते हैं और किस तरीके से लोगों का प्रतिनिधित्व किया जाता है, इसके संबंध में हमारे देश के संविधान में क्या प्रोविजंस हैं उनके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। हम ये भी देखेंगे कि हमारे देश के कॉन्स्टिट्यूशन में किस प्रकार की व्यवस्था को अपनाया गया है, किस प्रकार से चुनाव पद्धति है वो हमारे देश में काम करती है, कैसी चुनाव पद्धति है। इसके साथ साथ हम हमारे देश में जो इलेक्शंस हैं उनका क्या इम्पोर्टेंस है, कैसे वो जो इलेक्शंस हैं निष्पक्ष रूप से मशीनरी के द्वारा, इलेक्शन कमीशन के द्वारा करवाए जाने का हमारे संविधान में किस तरीके से इसका प्रावधान किया गया, क्या प्रोसीजर उसके लिए लिखा गया, ये सब की समझ हमें इस चैप्टर से बनेगी हमारी। अब इसके अलावा संविधान में जितने भी प्रावधान दिए गए हैं, प्रोसीजर दिए गए हैं कि किस प्रकार से संविधान में कॉन्स्टिट्यूशन है जो अमेंडमेंट वो किए जा सकते हैं, उसके बारे में, उसके रिगार्डिंग क्या सुजेशंस है उसके, ये भी हम इस चैप्टर में ही देखेंगे। तो जब हम इस चैप्टर में देखेंगे तो कुछ मुख्य बिंदु जो हमारे रहेंगे वो होंगे डिफरेंट मेथड ऑफ इलेक्शन कि किस प्रकार से चुनाव कराने के हमारे अलग अलग विधियां हैं। The characteristics of the system of election adopted in our country, और हमारे देश में किस प्रकार की चुनाव व्यवस्था है वो अपनाई गई है, उसकी क्या विशेषताएं हैं। इसके साथ साथ importance of provisions for free and fair election, जो निष्पक्ष जो चुनाव हैं स्वतंत्र रूप से जो करवाए जाते हैं चुनाव, उनके क्या महत्व है और उसके लिए उनके महत्व के साथ साथ हमारे संविधान में उनका किस प्रकार से प्रावधान किया गया है। The debate on electoral reforms, और चुनाव में हर वर्ष या चुनाव जितनी बार भी चुनाव होते हैं उनमें हम कमियां देखते हैं और कमियों को उनका सुधार करते रहते हैं। उस सुधार के ऊपर बहुत सारे डिबेट होते हैं। जैसे पहले जो चुनाव थे वो क्या मत कैसे दिया जाता, मत पेटी होती थी, जो पेपर बैलेट होता था उसके ऊपर स्टैंप लगा के या कैंडिडेट का नाम लिख के उसका जो पॉलिटिकल मार्क होता था, उसका चुनाव चिन्ह होता था, इलेक्ट्रिकल साइन होता था, उसको हम लगा के उसकी मत पेटी में डाला जाता था। धीरे धीरे अब देखिए उसमें कमियां देखी गई तो बहुत सारी कमियों को जो इम्प्रूव किया गया। अब जो ईवीएम आ गए हैं, अब उधर ईवीएम को हैक करने के बारे में बात तैयार है जो कि निराधार है, कोई ऐसा सबूत तो हमें नहीं मिला, लेकिन फिर भी कुछ कमियां हैं जिनको हमें दूर करते रहना है। तो इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में देखेंगे और पढ़ेंगे।
Election and democracy, चुनाव और प्रजातंत्र। Let us begin by asking ourselves two simple questions about elections and democracy. हम शुरू करते हैं केवल दो साधारण से क्वेश्चन पूछते हुए, और वो क्वेश्चंस हमारे स्वतंत्र प्रजातंत्र और जो चुनाव प्रक्रिया के बारे में होंगे। पहला प्रश्न है जो हम पूछना चाहते हैं, can we have democracy without holding elections? बिना चुनावों के क्या कोई लोकतंत्र व्यवस्था स्थापित की जा सकती है किसी भी राष्ट्र में? पहला प्रश्न। सेकंड जो क्वेश्चन है, can we hold elections without having democracy? या बिना डेमोक्रेसी के, बिना लोकतांत्रिक व्यवस्था के किसी देश में चुनाव किया करवाए जा सकते हैं? अगर करवाए जा सकते हैं तो वो कैसे चुनाव होते हैं, तो क्या भय वहाँ पे बना रहता है? और अगर हम ये सोचते हैं कि भाई डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी बिना इलेक्शंस के, बिना लोगों की राय जाने वहाँ पे डेमोक्रेसी या डेमोक्रेटिक सिस्टम वो लागू किया जा सकता है, तो ये चीज़ सोचने वाली है। बिल्कुल नहीं हो सकता ना कि डेमोक्रेसी के लिए ज़रूरी है जनता की राय लेना, और जनता अपनी राय किसके द्वारा? मतों के द्वारा, वोट के द्वारा अपनी देती है वो राय। और अगर किसी देश में हम ये सोचते हैं कि can we hold elections without having democracy, बिना डेमोक्रेसी के हम अगर इलेक्शन करवाएँ किसी देश में कि वहाँ के डेमोक्रेटिक व्यवस्था नहीं है, यानी कि वहाँ पे कुछ और शासन व्यवस्था है, तानाशाही है, डिक्टेटरशिप है, मोनार्की है वहाँ पे, तो उसमें अगर इलेक्शंस करवाएँगे तो क्या वो फेयर इलेक्शंस होंगे? क्या वो जनता की राय के लिए होते हैं? हालाँकि ऐसा किया जाता है, लेकिन वहाँ पे फिर भी जो निष्पक्षता की जो भूमिका है या जो निष्पक्षता है उसके ऊपर विश्वास नहीं होता लोगों को। तो ये चीज़ हमें देखने को प्राय मिलती रहती है। ऐसा नहीं है कि अलोकतांत्रिक व्यवस्था वाले देशों में राजतंत्र है जहाँ पे जहाँ पे तानाशाही वहाँ पे इलेक्शन नहीं होते, वहाँ पे करते हैं, राजा ऐसा काम करता है, तानाशाह ऐसा काम करता है लोगों की राय जानने के लिए, लेकिन फिर भी अगर राजा को लगता है तो वो जनता की राय को, उसके मत को दबा देता है। ये चीज़ वहाँ पे देखने को मिलती है। तो आइए, let us have a discussion in the classroom on both these questions by using examples from whatever we have learned so far in the previous classes. तो पिछली कक्षाओं में हमने जो कुछ भी पढ़ा है उनके उदाहरणों का प्रयोग करते हुए हम इन प्रश्नों पे थोड़ी अपनी समझ के साथ हैं वो डिबेट करेंगे, उनके ऊपर बातें करेंगे।
The first question reminds, पहला प्रश्न हमें याद दिलाता है of the necessity of representation in a large democracy democracy. एक बड़ा देश है, यह एक बड़ा प्रजातांत्रिक व्यवस्था वाला भूक्षेत्र है, जहाँ पे पहला प्रश्न है जो हमें याद दिलाता है कि अगर हमें किसी देश में डेमोक्रेसी स्थापित करनी है तो वहाँ पे डेमोक्रेसी यानी कि लोग सीधे सीधे उसमें भाग लेंगे, अपनी राय देंगे, बल्कि वो किसी कार्य के प्रति करने के लिए या बहुत सारे कार्यों को करने के लिए एक निश्चित समय के लिए अपने प्रतिनिधियों को भेज देते हैं, वो आगे कर लेते हैं, जो उनकी राय को, उनके विचारों को प्रकट करते हैं। All citizens cannot take direct part in making every decision, क्योंकि किसी भी देश के नागरिक हैं वो बहुसंख्या में है तो हर एक कार्य को करने के लिए वो अपना डिसीजन नहीं दे सकते कि वो डायरेक्ट उसमें अपनी भूमिका निभाएंगे आके, भाई ये ऐसे नहीं, ये काम ऐसे किया जाना चाहिए, ये नीति ऐसे नहीं ऐसे बनाई जानी चाहिए, इस तरीके से इस नीति को काम करना चाहिए, सरकार को ऐसे काम करना, ऐसा नहीं कर सकते। तो वो डायरेक्ट पार्टिसिपेशन उनका नहीं होता, तो इसलिए वो क्या करते हैं, therefore representatives are elected by the people, लोगों के द्वारा उनके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो इलेक्ट किए जाते हैं, प्रतिनिधि चुने जाते हैं। This is how elections become important. इसीलिए किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में या अन्य व्यवस्था के कंट्री में जहाँ पे लोगों की राय जाननी अति आवश्यक होती है, वहाँ पे इलेक्शंस करवाए जाने बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। Whatever, whatever we think of India as a democracy, our mind invariably turns to the last elections. जो भी कुछ हो, हम अपने देश की प्रजातांत्रिक व्यवस्था के बारे में हम कुछ भी सोचते हो, our mind invariable turns to the elections. हमारा जो दिमाग है, हमारे जो मस्तिष्क हैं, वो हमारे प्राय जो पिछले जो इलेक्शन हुए हमारे देश में, उनके वो ऊपर हमारा ध्यान चला जाता है। Elections have today become the most visible symbol of the democratic process. आज की जो संवैधानिक व्यवस्था है, संवैधानिक प्रक्रिया है, उसमें जो उस प्रोसेस में, डेमोक्रेटिक प्रोसेस में इलेक्शंस बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। The most visible symbol of democratic process, ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया का प्रतीक है जो प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देने जाने वाले जो हम जाने माने या जाने पहचाने प्रतीक हैं, वो ये मानते हैं। We often distinguish between direct and indirect democracy. हम प्राय जो है प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में भेद मानते हैं। A direct democracy is one where the citizens directly participate in the day-to-day decisions making and in the running of the government. अब क्या होता है कि डायरेक्ट जो डेमोक्रेसी होती है वहाँ पे डे टू डे लाइफ में जितने भी डिसीजंस लिए जाने चाहिए सरकार के द्वारा, उसमें लोग डायरेक्ट अपना डिसीजन देते हैं, सिटीजन अपना पार्टिसिपेट करते हैं day to day decision making में।
जो सरकार को निर्णय लेने होते हैं, सरकार को देश की व्यवस्था को चलाने के लिए ऐसा लोग करते हैं। लेकिन ऐसा होना आजकल संभव नहीं है, क्योंकि आपको पता है देश की जनसंख्या कितनी ज़्यादा है, तो हर एक नीति निर्माण के कार्य में देश की जनता भाग नहीं ले सकती। ऐसी व्यवस्थाएँ कब होती थी? The ancient city states in Greek, यूनान में जो प्राचीन जो नगरीय सभ्यता थी वहाँ पे जनसंख्या कम थी, चूँकि लोगों की बहुत ही कम लोग थे, तो वो कोई भी निर्णय निर्माण की स्थिति में जो अपने सभी जनता इकट्ठी होकर वहाँ पे निर्णय लेती थी। Were considered example of direct democracy. ऐसी व्यवस्था को आप उदाहरण के तौर पर डेमो, डायरेक्ट डेमोक्रेसी वो बोल सकते हैं, प्रत्यक्ष प्रजातंत्र इसको बोल सकते हैं। Many would consider local governments, especially Gram Sabhas, to be the closest example of democracy. आजकल भी आप कह सकते हैं कि जैसे गांव में पंचायतें हैं, ग्राम सभा है, तो ये आप ये कहेंगे कि ये क्योंकि ग्राम सभा है जो वो क्या लेती है, वहाँ पे जो लोग हैं इकट्ठा होते हैं और गांव के निर्णय निर्माण में, गांव की व्यवस्था बनाए के बनाने के लिए, गांव की नई नीतियाँ निर्माण करने के लिए, विकास कार्यों के लिए, या कोई भी गांव की समस्या से जुड़े हुए जितने भी नीतियाँ हैं, नियम हैं, वो बनाते हैं, वो सभी लोग इकट्ठे होके बनाते हैं, जिसको आप बोल सकते हैं कि ये बिल्कुल बहुत अच्छा एग्जाम्पल है किसका, डेमोक्रेसी का। कौन सी? डायरेक्ट डेमोक्रेसी का। But this kind of direct democracy cannot be practiced when a decision has to be taken by lakhs and crores of people. लेकिन अगर ऐसी डायरेक्ट डेमोक्रेसी की आप बात करें तो ये केवल छोटे ही क्षेत्र पे लागू हो सकती है, जहाँ पे अगर हम जहाँ पे देखें भारत जैसा एक बहुत वृद्ध बड़ा विका, बड़ा देश है जिसकी जनसंख्या है बहुत ज़्यादा है, एक बहुत ही बड़ा भूभाग है, ऐसे में निर्णय लेने के लिए लाखों करोड़ों लोग जहाँ पे हैं तो वो ऐसे निर्णय डायरेक्ट वो नहीं ले सकते। और इसीलिए ये लोग हैं अपने जो प्रतिनिधियों को चुनते हैं और वो उनके लिए अपने निर्णय बनाते हैं, देश की सरकार को चलाते हैं, वो उसकी व्यवस्था को चलाते हैं। That is why rules by the people usually means rule by the people's representative. इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो जनता का शासन, अब कहते हैं ना डेमोक्रेटिक डेमोक्रेसी क्या होती है, जनता का जनता के द्वारा शासन। एक्चुअल में वो जनता का शासन होता है और जनता वहाँ पे शासन है वो अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से वो अपने देश का शासन है वो चलाती है। In such an arrangement citizens choose their representatives who in turn are actively involved in governing and administering the country. The method followed to choose these representatives is referred to as An election. Thus, the citizens have a limited role in taking major decisions and in running the administration. They are uh, not very actively involved in the making of the policies. Citizens are involved only indirectly. तो लोग क्या है इनडायरेक्टली उसमें होते हैं, जहाँ पे उनके प्रतिनिधि जो उनके द्वारा चुने गए हैं वही सरकार के कार्यों करते हैं। तो यहाँ पे लोग भी ऐसा नहीं है कि लोग उसमें कार्य नहीं करें, लोग कार्य करें, लेकिन वो इनडायरेक्टली कर रहे हैं। इनडायरेक्टली कैसे? क्योंकि उन्होंने इलेक्शंस के माध्यम से अपने प्रतिनिधियों को चुना और वो उनकी राय को प्रकट कर रहे हैं, उनकी विशेष को वहाँ पे लेके गए हुए जैसे वो चाहते हैं उसके अनुरूप उनको कार्य करना पड़ता है। Though their elected representatives, through their elected representatives के माध्यम से वो ऐसा करते हैं। In this arrangement where all major decisions are taken by elected representatives, the method by which people elect their representatives become very important. अब क्या है, where all major decisions are taken by the elected, जितने भी बड़े छोटे निर्णय हैं, सारे महत्वपूर्ण निर्णय हैं, वो लोग लोगों के प्रतिनिधियों के द्वारा लिए जाते हैं। तो in this arrangement where all major decisions are taken by the elected, the method by which people elect their representative becomes very, तो जिस प्रकार से वो प्रतिनिधि उनके लिए निर्णय लेते हैं, तो ये भी बात वहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण होनी चाहिए कि जिस तरीके से वो प्रतिनिधि चुने गए हैं, क्या वो तरीका निष्पक्ष रहा है या फिर उन प्रतिनिधियों को उनके जनता के ऊपर या जिनके वो प्रतिनिधि हैं उनके ऊपर उनका प्रतिनिधित्व थोपा गया है। ये चीज़ यहाँ पे हमें देखनी चाहिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट होती है यहाँ पे। The second question remind us of the fact that not all elections are democratic. दूसरी बात से हमें पता लगता है, जिसमें हमने कहा था कि क्या बिना लोकतंत्र के भी चुनाव हो सकते हैं, क्या डेमोक्रेसी जिन देशों में नहीं है वहाँ पे चुनाव किए जा सकते हैं। कि मान लीजिए किसी राजतंत्र प्रणाली है जहाँ पे सिस्टम है जो डेमोक्रेसी नहीं है, जहाँ पे मोनार्की या डिक्टेटरशिप है, जहाँ पे ऐसी जगह पर भी क्या इलेक्शंस का कोई बेनिफिट होता है या वो करवाए जाते हैं? इलेक्शंस तो करवाए जाते हैं। तो the second question remind us of the fact that not all elections are democratic. ये ज़रूरी नहीं है कि सारे के सारे जितने भी इलेक्शंस होते हैं जहाँ पे जनता के प्रतिनिधि चुने जाते हैं वो सारे डेमोक्रेटिक ही होंगे। A large number of non democratic country also hold elections. बहुत सारे दुनिया में देश हैं जो नॉन डेमोक्रेटिक हैं और वहाँ पर भी इलेक्शंस होते हैं। In fact non democratic rulers are very keen to present themselves as democratic. वास्तव में जो डेमोक्रेटिक रूलर्स हैं वो बड़े इस चीज़ के ऊपर ध्यान देते हैं कि जो भी उनके निर्णय होंगे to की to present themselves as democratic, वो अपने आप को वो जनता की तरह दिखाते हैं, कि जनता की इच्छा की तरह वो चल रही हैं, ऐसे वो डेमोक्रेटिक रूलर्स दिखाते हैं अपने आप को। ऐसा जो नॉन डेमोक्रेटिक रूलर करते हैं कि वो जितने भी कार्य कर रहे हैं वो डेमोक्रेटिक तरीके से करें, प्रेजेंट देमसेल्व्स एज डेमोक्रेटिक, वो अपने आप को डेमोक्रेटिक रूप में स्थापित करके दिखाते हैं। They do so by holding elections in such a way that it does not threaten their rule. वो इस तरीके से इलेक्शंस करवाते हैं कि इनसे उनके जो जिस तरीके से वो शासन कर रहे हैं उसके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके, वहाँ के जनता उन राजाओं के ऊपर उंगली ना हो। अपनी जनता का मन जीतने के लिए, अपनी जनता के मन में रहने के लिए तो वो इस तरीके से वहाँ पे इलेक्शंस करवाते हैं। जैसे ब्रिटेन में महारानी को ले लीजिए आप एग्जाम्पल के रूप में, जापान में ले लीजिए आप, जापान में भी यही व्यवस्था है। तो can you think of some example of such non democratic elections? क्या आप ऐसे जो नॉन डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हैं उनके एग्जाम्पल हैं वो दे सकते हैं आप? कुछ सोचिए, बात कीजिए उनके बारे में। What do you think would distinguish a democratic from a non democratic election? आपको क्या लगता है क्या वो चीज़ होती है, क्या वो बात होती है कि एक डेमोक्रेटिक जो कंट्री होता है और एक नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री है, उन दोनों में जो इलेक्शंस होते हैं डेमोक्रेटिक कंट्री में और नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री में, तो कैसे इलेक्शंस होंगे? मैंने आपको बताया कि नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री में जनता की इच्छाओं को दबा भी दिया जाता है, लेकिन डेमोक्रेटिक कंट्री में जनता के प्रतिनिधि हैं तो उनकी राय को बदला नहीं जा सकता। जिस जो रिप्रेजेंटेटिव उन जनता की इच्छा के अनुसार चलेगा, अगर नहीं चल रहा है ना तो जनता उसको हटा देती है भाई। लेकिन राजा है, राजा वो ऐसा नहीं होने देता, तो कई बार वो कठोर निर्णय ले लेते हैं। तो इसी तरीके से जब हमें कोई अच्छा काम अपने देश में करना होता है, जनता उसकी तरफ जो ध्यान नहीं देती तो विकास का कार्य मंद पड़ा रहता है। इस तरीके से फिर कई बार जो हम में से पढ़े लिखे लोग हैं वो बोल देते हैं कि भाई इससे तो अच्छा है क्या कि भाई डेमोक्रेटिक की बजाय, डेमोक्रेसी होने के बजाय डिक्टेटरशिप होती तो भारत बहुत जल्दी से विकास कर लेता, या फिर यहाँ पे ज़्यादा जीवन सुख में होता। तो कुछ कुछ अलग अलग तरीके से लोग अपनी इच्छाएं बताते हैं। तो What can be done to ensure that elections in a country would be conducted in a democratic way? आप क्या कर सकते हैं कि एक नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री में आप डेमोक्रेटिक तरीके से इलेक्शंस करवाने के लिए किस प्रकार आप प्रयास करेंगे, ये चीज़ आप सोच के बताइए कि किसी भी देश में चुनावों को आप लोकतांत्रिक ढंग से पूरा करवाना चाहते हैं, उसको सुनिश्चित करने के लिए फिर आप क्या करोगे? किसी देश में जो इलेक्शंस हैं वो कैसे करवाओगे डेमोक्रेटिक कंट्री में, क्या क्या बात देखोगे आप?
ये चीज़ आपको यहाँ पे देखनी है और यही चीज़ का हम इस चैप्टर में अध्ययन कर रहे हैं। आपका माइंड सेट हो जाए, आप इस चीज़ के समझने लगें कि आपको क्या कहा जा रहा है, क्या आप समझ रहे हैं कि किस तरीके से हमारे यहाँ इलेक्शंस वो कर सकते हैं। क्योंकि वोट आप सोचते हैं भी वोट है, मत है, तो वो उसको उसमें गड़बड़ी की जा सकती है। और क्योंकि सरकार है, सरकार प्रभाव में, जब सरकार इतना सारा देश का काम कर सकती है तो इलेक्शंस में उसको जीतने के लिए स्वयं क्या दिक्कत आएगी, कोई नहीं आएगी। लेकिन आपको ये बताया जाता है, कई बार आपने पढ़ा भी होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन में अलग से चुनाव जो आयोग है, इलेक्शन कमीशन है, वो एक निष्पक्ष है और वो एक अलग से कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, वो स्वतंत्र है और उसके ऊपर वो सरकार के प्रभाव से या कोर्ट के प्रभाव से, जो न्यायपालिका या इनके प्रभाव से या एग्जीक्यूटिव्स के प्रभाव से वो बिल्कुल अलग है। उसका जो खुद का एक संविधान में उसकी एक जगह है, उसका एक स्ट्रक्चर है और उसी स्वतंत्र तरीके से वो कार्य करती है। This is where constitution comes in. The constitution of a democratic country lays down some basic rules of elections. The details are usually left to be worked out by laws passed by the legislature. These basic rules are usually about. क्या होता है कि हमें पता लगता है कि जो हमारा देश का संविधान है उसकी कितनी महत्वपूर्ण भूमिका है, उसका रोल कितना इम्पोर्टेंट है। एक जो डेमोक्रेटिक कंट्री में जो कॉन्स्टिट्यूट है वो कॉन्स्टिट्यूशन में चुनावों को करवाने के लिए कुछ नियमों का प्रावधान वहाँ पे होते हैं, जो मूलभूत नियम बनाता है वो उनके लिए। और इस संबंध में जो नियम और कानून बनाने का जो काम है वो वहाँ के जो लेजिस्लेचर है उसके हाथों में वो दिया जाता है। These basic rules are usually, और ये बेसिक जो नियम कानून व्यवस्था बनाने के लिए भी इलेक्शन कमीशन कैसे काम करेगा, किस तरीके से वो इसमें प्रावधान है, संशोधन है इस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में, तो वो उसका अधिकार लेकिन उसने लेजिस्लेचर पर ही छोड़ दिया संविधान में। तो वो भी लोगों की इच्छाओं के अनुसार ही वहाँ पे परिवर्तन कर सकते हैं। ये नहीं कि भाई वो अपने अपने आप को जिताने के लिए कुछ ऐसे अपने अनुरूप ऐसे नियम बना लेंगे, ऐसे नहीं, वो सर्वमान्य ही नियम उसमें बना सकते हैं जो सभी देशवासियों को वहाँ पे मंजूर हों, उनको स्वीकार हों। फर्स्ट है who is eligible to vote. पहला अधिकार जो लेजिस्लेचर को है चुनाव आयोग के बारे में नियम बनाने के लिए वो ये है कि कौन वोट डालने के योग्य है और कौन नहीं। शुरू में जैसे कि असम में इलेक्शन हुए थे 1950।
1950 के राउंड हैं ये, वो इलेक्शंस हुए थे। असम में जो पहली बार इलेक्शन हुए थे हमारे, उसमें 21 वर्ष आयु थी, जिसे बाद में घटा के लेजिस्लेचर ने कितना कर दिया, 18 इयर्स कर दिया। तो ये कैसे है, ये नियम बनाने का अधिकार उनको है। फिर who is eligible to contest, फिर उनको चुनाव लड़ने के लिए जो प्रतिनिधि आते हैं, जनता के प्रतिनिधि जो बनना चाहते हैं, ऐसे कैंडिडेट्स हैं, ऐसे उम्मीदवार हैं, उनके लिए योग्यताएँ निर्धारित करने का भी वो देखते हैं, उसके संबंध में वो नियम बनाते हैं। ये चीज़ आ गई। आगे ये क्या कर सकते हैं, who is supervise elections, who is to supervise elections, कि इलेक्शन प्रक्रिया को सुपरवाइज कौन करेगा, उसकी देख रेख कौन करेगा। फिर इसके बाद है how do the voters choose their representatives, और जिस तरीके से लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनेंगे उस तरीके को भी ये देखते हैं, उसमें भी जो नियम निर्धारित है वो ये करते हैं। तो how are the votes to be counted and representatives elected. और लास्ट में एक बात और कि जो जनता ने वोट डाले हैं अपने प्रतिनिधियों को चुनने के लिए, उन वोटों को गिनने का तरीका क्या होगा, कौन उनको गिनेगा और किस तरीके से वो प्रतिनिधियों का चुनाव वहाँ पे होगा, रिप्रेजेंटेटिव्स कैसे वो इलेक्ट होंगे, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पे एक थोड़ा सा ये कार्टून है, इसको थोड़ा रीड कर लेते हैं क्या कहा गया है इसमें। What is the need of writing these rules in the constitution? Constitution में इन नियमों को लिखने की ज़रूरत क्या है? Why cannot these be decided by the parliament? खुद पार्लियामेंट अपने आप ये डिसाइड कर ले ये रूल, और by all the parties before every election, या इलेक्शन होने से पहले खुद पार्टी देख लेगी कि भाई उनकी किस तरीके से उसका चुनाव किया जाना चाहिए, किस तरीके से। तो ये कैसी बातें आप समझ सकते हैं, क्योंकि कोई भी जो पार्टी है वो पावर में है, वो सरकार बनाई हुई है, तो वो अपने प्रभाव अधिकार से क्या करेगी, चुनाव को निष्पक्ष तरीके से नहीं होने देगी, और वो पार्टी अपनी पार्टी को जिताने के लिए अपने हित की तरफ से अपने तरीके से वो नियम बनाएगी, तो वो गलत हो जाएगा। जबकि इसके लिए क्या किया गया, पहले से संविधान में इसकी विस्तृत वहाँ पे प्रोसीजर दिया गया है, सना-, सरकार का निर्माण कैसे होगा, कैसे निष्पक्ष चुनाव होंगे। सिर्फ जो कर सकते हैं लेजिस्लेचर, इसमें नियमों में बदलाव कैसे करती है, वो बदलाव जो सर्वमान्य है वो किए जा सकते हैं। इसमें अगर कोई ऐसा बदलाव है उसके साथ छेड़खानी है तो वहाँ पे हमारी न्यायपालिका वो बैठी है और ऐसा नहीं किया जा सकता कि वो केवल अपनी पार्टी, एक पार्टी अपने हित के लिए ऐसा कर सकें। तो इसके बाद है जो Like most democratic constitutions, बहुत सारे जो दुनिया में लोकतांत्रिक संविधान है उन्हीं की तरह the constitution of India answers all these questions. Bharat का संविधान भी इन सभी प्रश्नों के जवाब देता है। As you can read, the first three questions are about ensuring that elections are free and fair and can free and fair and can thus be called democratic. The last two questions about ensuring a fair representation. In the chapter, you will consider both these aspects of constitutional provisions about elections. Constitutional provisions. तो बहुत सारे जो डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशंस हैं उन्हीं की तरह भारत का भी कॉन्स्टिट्यूशन है। इन सभी प्रश्नों के जवाब देता है, जो जिज्ञासाएँ होती हैं उनके संतुष्टि करता है, उन जिज्ञासाओं की उत्सुकताओं की जानकारी देता है। As you can see, the first three questions are about ensuring the elections are free. पहले तीन क्वेश्चनों से हमें पता लग जाता है कि भारत में जो इलेक्शन है, चुनाव किए जाते हैं, वो बिल्कुल फ्री है, स्वतंत्र है और निष्पक्ष है। फ्री एंड फेयर इलेक्शंस यहाँ पे होते हैं and can thus be called, और इसी तरीके इसी वजह से इसको डेमोक्रेटिक इलेक्शंस कहा जा सकता है, बिना किसी भय के, बिना किसी शंका के, बिना किसी beyond any suspicion and doubt. The last two questions are about ensuring a fair representation. और दो जो लास्ट वाले क्वेश्चन हैं तीन क्वेश्चंस में से, इनमें हमें स्पष्ट पता लग रहा है कि भारत में जो Representation है, लोगों का प्रतिनिधित्व, वो भी निष्पक्ष है और बहुत ही अच्छे तरीके से वो निष्पक्ष का वहाँ पे प्रावधान किया गया है। इस चैप्टर में अब आप जो you will consider both the aspects constitutional provisions का जो इलेक्शंस के बारे में जो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजंस किए हैं उनके बारे में हब हर कोई जो क्लियर हो जाता है। एक्टिविटी क्या है यहाँ पे करने के लिए, थोड़ा सा collect newspaper clipping about elections in India and any other country. कोई दूसरा देश है या भारत है, उसके बारे में जितने भी इलेक्शंस हुए हैं उनसे जुड़े हैं, अगर आपको कोई अखबार की कटिंग क्लिपिंग वगैरह मिल जाती है तो उसको लीजिए। Classify the clippings in the following categories, और कुछ कैटेगरीज के माध्यम से इनको देखिए कि सिस्टम ऑफ Representation क्या है। उससे आपको पता लगा कि भारत में किस तरीके से प्रतिनिधित्व किया जाता है और उन देशों में कैसे प्रतिनिधित्व होता है, किस तरीके से वो प्रतिनिधि चुने जाते हैं, वोटर एलिजिबिलिटी क्या है वहाँ पे, जिन्होंने वो चुने हैं वो चुनने वाले कौन है, क्या स्त्री पुरुष दोनों हैं, क्या केवल पढ़े लिखे व्यक्तियों को अधिकार दिया गया है, क्या उसमें केवल पढ़े लिखों को दिया गया, मजदूरों को या फिर श्रमिक वर्ग को उसमें नहीं दिया गया जो पढ़े लिखे नहीं हैं, या फिर उसको औरतों को मत देने का वहाँ पे अधिकार नहीं दिया गया है। तो ये यहाँ पे हमें देखना है कि वोटर एलिजिबिलिटी वहाँ पे उन संविधानों में क्या दी गई है और हमारे देश के संविधान में क्या दी गई है। Role of the election commission, चुनाव आयोग का, चुनाव करवाने वाली जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसकी क्या भूमिका है, ये देखते हैं हम, उसमें कंपेयर करना आपने। If you have access to internet, अगर इंटरनेट से आप बिल्कुल सुविधा आपके पास कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, आप इंटरनेट से इन जानकारियों को इकट्ठा करें। Visit the website of the project election process information collection जो वगैरह ये नीचे दी गई है site, collect the information mentioned about for at least for four country, कम से कम चार देशों की ये चीज़ आप करके देखिए। और बेटा करके देखना है, आप करके देखेंगे तभी उसका रियल प्रैक्टिकल आपको नॉलेज होगा जो कभी भी नहीं भूल पाओगे। और जो बेटा वैसे आपने फॉर्मेलिटी कर ली, फिर आप ठीक है भाई, आप एक टाइम है जो थोड़े बहुत मार्क्स तो ले सकते हो, लेकिन लाइफ टाइम के लिए जो एक जो आपने मोटो बनाया अपने लाइफ का, वो डीप स्टडी से ही आप कर पाओगे। एन सी ई आर टी बुक्स हैं बेटा, पढ़नी बड़ी ज़रूरी है। Election system in India, Bharat में चुनाव का जो तंत्र है, चुनाव प्रणाली है, चुनाव की व्यवस्था है, उसके बारे में हम इस पैराग्राफ से जो अध्ययन करेंगे इस टाइटल में। You may have noted about a reference to different methods और the systems of elections. You have, you may have wondered that these were all about. You may have seen or read about different methods of electioneering and campaigning in the elections. But what are different methods of elections? But what are different methods of elections? There is a system of conducting elections. There are authorities and rules about do's and don't do's. Is that what election system is about, all about? You may have wondered why the election needs to write down how the votes are to be counted and how representatives elected. Isn't that very obvious? People go and vote. The candidate who gets highest votes gets, gets elected. That is what elections are all over the world. Why do we need to think about it? आपने बेटा जो पहले के चुनाव हुए हैं उनमें कौन सी विधियाँ अपनाई गई चुनावों में और किस प्रकार की चुनाव में व्यवस्था की गई है, ये बात पर आप गौर करते रहे होंगे। आपको कई बार शायद इन सिस्टम को इलेक्शंस के देख के आपको आश्चर्य भी हुआ होगा कि what these were all about, ये किसके बारे में ऐसा सब क्या किया जा रहा है। आपने देखा होगा कि चुनाव के समय चुनाव प्रचार करने के लिए बहुत सारी चुनाव पार्टियाँ वो पूरा जी जोर लगा देती है और बहुत सारे विभिन्न तरीके हैं जिस तरीके से वो चुनाव प्रचार करते हैं। तो उन तरीकों के बारे में आपने पढ़ा होगा। In the elections have seen or read about different methods of electing and campaigning, तो आपने सब चीज़ों के बारे में आपने पता है। लेकिन क्या बच्चों चुनाव के जो तरीके हैं वो कैसे हैं, आपको कैसा लगता है? आपको ये तो पता है कि चुनाव संचालन करने के लिए एक व्यवस्था बनाई गई है और इस व्यवस्था में there is a system of conducting elections, there are authorities and rules about dos and don't dos, क्या किया जाए क्या ना किया जाए इसके बारे में वहाँ पे नियम है, एक नियम व्यवस्था वहाँ पे बना दी गई है, एक अधिकार वहाँ पे दिया गया, क्या करे क्या ना करे। You may have wondered why the Constitution needs to write down how the votes are to be counted. आपको क्यों लगता है कि हमारे संविधान में ये चीज़ ज़रूरत है लिखने के लिए कि किस प्रकार से वोट डलेंगे, कैसे उन वोटों की काउंटिंग की जाएगी, क्या ये सभी चीज़ें लिखनी ज़रूरी है? आपको लगता होगा, या फिर खुद ये तो व्यवस्था सभी को पता भाई ऐसे किया जाना चाहिए, लिखित रूप में उसको रखा जाए ये ज़रूरी है। एंड रिप्रेजेंटेटिव सिलेक्टेड और वहाँ पे प्रतिनिधि उनका चुनाव हो, ये सब जरूरी है ऐसे। Is that very obvious, isn't that very obvious, क्या इससे बिल्कुल स्पष्ट नहीं हो जाता? पीपल गो एंड वोट, लोग जाते हैं वोट डालते हैं। कैंडिडेट हु गेट्स, जब जिस कैंडिडेट को सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं वो कैंडिडेट है वो विजयी हो जाता है। इसी तरीके से यही मतलब होता है कि पूरी दुनिया में इलेक्शंस करवाने का, और इसी तरीके से सभी को पूरे विश्व में चुना जाता है, ऐसे ही चुनाव करवाए जाते हैं।
तो फिर भी हमें इसके बारे में क्यों सोचना चाहिए? जब हमें सब व्यवस्था पता है फिर क्यों ज़रूरी है? क्या ज़रूरी है लिख के उस चीज़ को हम अपने संविधान में रखें? सभी तो ऐसे ही होता है। We need to because this question is not as simple as it appears to us. बिल्कुल ज़रूरत होती है बेटा इसकी, क्योंकि जे जैसा ये प्रश्न इतना आसान दिखाई दे रहा है ना, वास्तव में आप ऐसा है नहीं। चुनाव के समय आपने दंगे देखे हैं, नियम व्यवस्था के अनुसार ही सब कुछ चलाया जाता है, उसके उपरांत ये स्थितियाँ हो रही है। We have got so used to our system of elections that we think that there can not be any other way. हम अपनी चुनाव व्यवस्था में इतने ज़्यादा लीन हैं, हमें जिसमें ये लगता है कि इसके अलावा और कोई उपचार हो ही नहीं सकता। In a democratic election people vote and their presence decides who will win the contest. किसी हमारे जो डेमोक्रेटिक इलेक्शन है उसमें क्या होते हैं कि पीपल जाते हैं, वोट डालते हैं और उनकी प्रेफरेंस है वही डिसाइड करती है कि उस कॉन्टेक्स्ट को, उस गेम को, उस इलेक्शंस को कौन जीतेगा। But there, but there can be very different ways in which people make their choices. लेकिन बहुत सारे तरीके हैं जिसके माध्यम से लोग अपनी इच्छाओं को प्रकट करते हैं। And very different ways in which their preferences can be counted. और अलग-अलग वो भी तरीके हैं जिनसे उनकी प्रेफरेंसेज है, उनकी चॉइसेज है वो गिनी जा सके। These different rules of, rules of game can make a difference to who the winner of the game will be. और यही जो रूल हैं इसके बारे में बिल्कुल जो एक डिफरेंस पैदा कर देते हैं कि कौन तो इलेक्शन जीतेगा और कौन इलेक्शन नहीं जीतेगा। Rules of the game can make a difference to who the winner of the game will be. यही इस चीज़ से हमें पता लग जाता है कि कौन जीतने वाला है। Some rules can favour bigger parties, कई रूल है बड़ी-बड़ी पार्टी को फेवर करते हैं। Some rules can help the smaller players, और कुछ रूल हैं जो बनाए जाते हैं उससे हम छोटे-छोटे खिलाड़ी हैं जो राजनीतिक हैं उनको फ़ायदा हो जाते हैं छोटे राजनीतिक दलों को। Some rule can favour the majority community, कुछ रूल है जो बड़ी संख्या में देश में समुदाय के लोग हैं वो रह रहे हैं उनको बेनिफिट होता है। Others can protect the minorities, और कुछ ऐसे हैं जो माइनॉरिटी के लिए ठीक होते हैं। Let us look at the dramatic instance to see how this happens. आइए देखते हैं कि किस प्रकार से ये व्यवस्था होती है, इस नाटक को समझने की कोशिश करते हैं। First past the post system, First past the post system, जो सबसे आगे है वही जीतता है। Look at the newspaper clipping, एक बार ये न्यूज़पेपर क्लिपिंग को देख लीजिए, क्या समझाना चाहते हैं राइटर हमें। तो इसमें बुक के माध्यम से ये एक एग्जाम्पल दिया नव भारत टाइम्स का। पहली बार कांग्रेस को तीन चौथाई बहुमत यानी कि बहुत ज़्यादा बड़ी संख्या में मतों की प्राप्ति हुई है पहली बार कांग्रेस को। एक तो ये है, दूसरा हेगड़े सरकार का इस्तीफा, हेगड़े सरकार ने कोई वजह से इस्तीफा दे दिया, यहाँ पे एक न्यूज़ ये छपी है क्योंकि बहुत सारी पार्टी जब भारत में आ चुकी थी जो स्टेट लेवल पे और नेशनल लेवल्स पे फाइट कर रही थी, ये हमें ध्यान देना चाहिए। सबसे बड़ी पार्टी वहाँ पे कांग्रेस पार्टी थी और बहुत सारी पार्टी जिनके बारे में हम आगे जानेंगे कि कितनी पार्टी उस समय और किस किस समय हमारे देश में आ गई थी। ये सारा का सारा हमारा नेक्स्ट अगले जो चैप्टर में दिया गया है, कहीं ना कहीं हमें मिल जाएगा। नेक्स्ट पेज पे है शायद ये, हाँ यहीं पे है, कांग्रेस है, बीजेपी, जनता ये वगैरह। तो यहाँ पे it takes it talks of one historic moment in India's democracy. एक बार देख लीजिए पीछे क्या है टाइटल, हाँ, first past the post system, जो क्या है, जो सबसे आगे का और वही जीतेगा, जो सबसे आगे निकल गया वही जीतता है, मतलब जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं वही भारतीय राजनीति में जीतता है। It talks of one historic moment in India's democracy. भारतीय प्रजातंत्र में ये एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक पल है, उसके बारे में हमें पता लगेगा क्या था कि in the Lok Sabha elections of 1984 the Congress party came to power winning one, uh, winning 415 out of 543 Lok Sabha seats, more than 80% of the seats. ये हमारे लिए एक ऐतिहासिक क्षण था कि उन्नीस सौ चौरासी के समय में श्रीमती इंदिरा गांधी जी हैं, इस समय जो शहीद हो गई थी, उनके अंगरक्षकों ने, उसके बॉडीगार्ड्स ने खुद उनको गोली मार दी थी बच्चों, और वो कांग्रेस की एक बहुत ही बड़ी, अ, सशक्त लीडर थी। जैसे आज नरेंद्र मोदी जी हैं तो ठीक ऐसे ही उनका रुतबा था उस समय, ऐसा बेटा सुनने में आया है। तो in the Lok Sabha elections eighteen, nineteen eighty four में जो कांग्रेस पार्टी है came to power winning 415 seats, जो 415 सीटें जो कांग्रेस पार्टी को मिली, टोटल जो 543 लोकसभा सीट्स थी एमपी जिस पे चुने जाते हैं, तो पाँच सौ तैंतालीस सीटों में से 415 सीटें हैं जो कांग्रेस पार्टी को अकेली को मिली, और ये 80% सीटें थी कम से कम, और ये बहुत ही बड़ी ऐतिहासिक जीत थी प्यारे बच्चों। Such a victory was never achieved by any party in the Lok Sabha elections. ये लोकसभा इलेक्शन में आज तक कोई भी पार्टी है उसको इतने मत, इतनी सीटें प्राप्त नहीं हुई थी। ऐसा कह सकते हैं हम कि मतलब 80% जो जनता की थी भारत की, उसने उसके, उसके फेवर में वोट डालने के लिए घर के बाहर आए थे वो। What did this election show? इस इलेक्शंस का क्या मतलब था, क्या पता लगा इस इलेक्शन से? कांग्रेस तो एक राजा पार्टी की तरह दिखा दी गई। The Congress party won four fifth of the seats, four fifth seat उनको कांग्रेस पार्टी को मिल गई, यानी कि पाँच में से अगर देखें तो ये चार, चार सदस्य जनसंख्या में कांग्रेस पार्टी के पक्ष में थे। प्रत्येक पाँच सदस्य में से चार सदस्य कांग्रेस पार्टी की तरफ गए। ये देख लीजिए पूरे भारत की जनसंख्या को ऐसे इस तरीके से आप समझ सकते हैं इसको। एक्चुअली not, ऐसा नहीं था। Take a look at the enclosed table, नीचे एक टेबल दी गई है उसको देखना हमने, उस पर एक लुक डालिए। The Congress party got 48% of votes, 48% only 48 वो परसेंट वोट मिले बेटे इसको कांग्रेस को। This means that only 48% of those who voted voted in favor of the Congress in the candidates put by the Congress party. 48% का मतलब है कि भारत की जो टोटल जनसंख्या है सौ, सौ में से 48 लोगों ने कांग्रेस पार्टी को वोट दिया, इसका ये मतलब है। तो 52 जो लोग हैं वो कहाँ गए? तो ये चीज़ यहाँ पे समझने वाली है। Voted in favor of the candidates, uh, put up by the Congress party, but the party still managed to win more than 80% of seat in the Lok Sabha. फिर भी ये 80% सीटें हैं जो लोकसभा में जीत गई। ये क्या करामात है, सोचने की बात है, थोड़ा सा भी समझा रहा हूँ आपको। आप सोचिए कैसे हो गया कि 100 लोग हैं, 100 लोगों में से 48% लोग, मतलब कहने का ये इन्होंने वोट दिया इसके फेवर में, तो फिर भी जो 52% है वो इसके अगेंस्ट ही है एक किस्म से देखिए कांग्रेस के। तो फिर भी जो कांग्रेस पार्टी 80% कह रहे हैं कि भी 80% सीटें हैं जो लोकसभा में ले गई, तो ये कैसा प्रतिनिधित्व हुआ? सोचने वाली बात है, थोड़ा सोचिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं उन्होंने वोट भी नहीं दिया होगा कांग्रेस पार्टी को, और बहुत सारे घर से बाहर ही नहीं निकले, किसी को वोट नहीं दिया। तो कहने का मतलब क्या, डेमोक्रेसी क्या होता है? डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि डेमोक्रेसी में जो वोट है वो सबसे ज़्यादा जिस पार्टी को मिलते हैं वो पार्टी जीतती है। लेकिन 48 परसेंट लोगों ने ही कांग्रेस पार्टी को मत दिया, बावन परसेंट में से कुछ लोगों ने दूसरी पार्टीज़ को दिया। तो ये कैसी डेमोक्रेसी है, इसके बावजूद वो एट्टी परसेंट जीत गए। ठीक है, तो इस तरीके से हम देखते हैं ये डेमोक्रेसी का हाल है, क्योंकि लोग वोट नहीं डालते, ना वो अंगेस्ट जा रहे हैं, ना वो अपनी राय नहीं दे रहे, ऐसे में गलती होती है और ऐसे ही ये इलेक्शंस होते हैं, शुरू से ऐसा हो रहा है और इसकी कोई उपचार भी नहीं है। क्या करेंगे उपचार, आप बताइए। This means that only 48% of the of those who voted voted in favor of the candidates put up by the Congress party, but the party still managed to win more than 80% of seats in the Lok Sabha. Look at the performance of the other parties. The BJP got, BJP को कितनी मिली थी उस समय? 7.4% of votes, but less than 1% of seat. लेकिन सीट कितनी मिली? एक भी नहीं पूरी मिली, यानी कि अनुपात में देखें तो उसको पॉइंट के बाद है जो डिजिट शुरू होंगे थ्री फाइव या जो भी है सेवन फाइव, इतनी जो वोट उसको मिली है वहाँ पे पॉइंट के बाद। ठीक है, पॉइंट के बाद मतलब सेवन फाइव मिल गई उसको वोट। तो इस तरीके से आप उसको वोट मिली है। तो देखिए क्या है कि seven point eight percent vote है, but less than one percent seat, लेकिन सीट उसको कितनी मिली? एक भी सीट नहीं मिली, पॉइंट फाइव में के अराउंड मिली है, राउंड फिगर में। How did that happen, ऐसा कैसे हुआ, ये सोचिए आप और ये हम समझेंगे भी। तो पहले अब एक बार पार्टीज देख लीजिए उस समय की, अभी थोड़ी देर पहले इसी की बात करें हम। कांग्रेस पार्टी मेजर पार्टी थी, 48 जो परसेंट वोट इसको मिली और टोटल जो सीटें हैं उसको 415 सीटें मिली। कितनी सीटों में से टोटल सीट कितनी थी? अभी ये चीज़ें अंडरलाइन करनी है आपने, बुक में अंडरलाइन करके चला कर इनको। और four eight nineteen eighty four का ये इलेक्शन है। 48% जो उनको ये, ये आपके डेटाज हैं, इनको आपने रखना हर क्वेश्चन के आंसर में बड़े ध्यान से ये चीज़ें आपके माइंड में रहनी चाहिए। बीजेपी को कितनी मिली ये चीज़ें आपको देखनी चाहिए। कितनी जो 80% है वो सीटें उन्होंने वहाँ पे प्राप्त की हैं लोकसभा में, ये सभी चीज़ें आपके माइंड में पड़ी रहनी चाहिए। तो कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी है, 48% इसको जो लोगों ने मत दिया, टोटल सीटें 415 इन्होंने प्राप्त की। बीजेपी ने 7.4 जो वोट्स मिले और टो सीट्स इनको मिली हैं। तो इसी तरह जनता है, जनता लोक दल है, सीपीआईएम है, तेलुगु देशम है, डीएमके है, एआईएडीएमके है। तो ये अलग अलग पार्टीज़ थी वहाँ पे। ए, अकाली दल है, एजीपी पार्टीज है, तो इनको ये मत ये ऐसे यहाँ पे प्राप्त हुए। उस समय ये पार्टियाँ थी जो नेशनलाइज पार्टी थी।
This happened because in our country we follow a special method of election. ऐसा इसलिए हुआ कि हमारे देश में हम एक विशेष जो तरीका है, प्रणाली है चुनावों की, उसको हम फॉलो करते हैं। अंडर दिस सिस्टम क्या करते हैं, the entire country is divided into four five four three constituencies. पाँच सौ तिरतालीस कॉन्स्टिट्यूएंसीज में पूरे देश को बांट दिया जाता है। जैसे हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज क्या है, पानीपत प्लस करनाल, इन दोनों की जनसंख्या से मिलाकर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी तैयार हो जाती है, क्योंकि कई निश्चित जो जनसंख्या को ही प्रतिनिधित्व दिया गया है संविधान में कि निश्चित भूभाग में इतने पर, इतने जनसंख्या है और इतनी जनसंख्याओं का एक प्रतिनिधि है। इस तरीके से पूरे भारत को ऐसे ही डिवाइड किया गया four hundred forty, five hundred fifty, five hundred forty three constituencies में जो जनसंख्या के आधार पे बनी है। Each constituency elects one representative, हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी का एक रिप्रेजेंटेटिव होता है। ये बात अलग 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 पार्टी अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव वहाँ खड़े कर देती है जिसको जनता वोट देती है। और इसमें आज़ाद भी कैंडिडेट होते हैं जो खुद किसी पार्टी से नाता नहीं रखते, लेकिन वो कहते हैं हम जनता का प्रतिनिधित्व, हम अपने क्षेत्र के लोगों का प्रतिनिधित्व करेंगे। और जो ये आज़ाद कैंडिडेट होते हैं, जो ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, ये भी इलेक्शंस को जीतते हैं। And the candidate who secures, who secures the highest number of votes in that constituency is declared elected. सबसे ज़्यादा वोट प्राप्त करने वाले को ही क्या मिलती है, विजय मिलती है। पानीपत से मान लीजिए, पानीपत करनाल से हमें चार पार्टी या पांच पार्टी के खड़े हैं, तो किसी को ट्वेंटी परसेंट जनता ने वोट दिया, किसी को थर्टी ने, किसी को टेन परसेंट मिले, किसी ने फिर ट्वेंटी परसेंट है या ट्वेंटी टू परसेंट है। इस तरीके से हम क्या देखते हैं कि थर्टी परसेंट वाला है जिसको भी वोट मिले वो जीत गया, उन्होंने इलेक्शन में जीत दर्ज करा दी। तो सेवेंटी परसेंट तो इसके अगेंस्ट ही है ना। तो ये चीज़ है, ये थोड़ा डे-, डेमोक्रेसी का ड्रॉबैक है, लेकिन ऐसा कोई विकल्प भी तो नहीं है ना इसका। तो थर्टी परसेंट वाला ही इसमें जीत जाता है। इसी तरीके से क्या जो फोर्टी एट परसेंट है जो कांग्रेस के प्रतिनिधि, नहीं सॉरी, फोर्टी एट परसेंट जो भारत की पॉपुलेशन ने, मतदाताओं ने कांग्रेस के फेवर में वोट किया था, और बावजूद इसके उसने एट्टी परसेंट जो सीटें लोकसभा में प्राप्त की थी। ये बहुत बड़ी जीत थी उनकी 1984 में। द कैंडिडेट्स हू सिक्योर्स, ये हो गया। It is important to note that this system whoever has More votes than all the other candidates is declare elected, उसी को हम इलेक्टेड डिक्लेयर कर देते हैं क्योंकि उसको दूसरों की अपेक्षा ज़्यादा मत मिले हैं। The winning candidate need not secure a majority of the votes, और जो विनिंग कैंडिडेट है उसको need not secure a majority of the votes, winning candidate को, अ, वोट की मेजोरिटी की ज़रूरत नहीं होती कि मेजोरिटी में लोग कहाँ पे हैं, उसको ज़रूरत नहीं होती, उसको ज़रूरत होती है केवल मेजोरिटी की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे, उसको केवल वोटों की संख्या की ज़्यादा ज़रूरत है। बेशक उसके विरुद्ध जो 70% है वो पॉपुलेशन दूसरों को, अ, वोट दी हो, ये चीज़ ध्यान रखें। This method is called the first past the post, F P T P. ये मेथड क्या कहलाता है हमारा? एफ पी टी पी कहलाता है। जिसको ज़्यादा मिलते हैं वही जीतता है, first past the post, F P T P, F P T P याद रखिए, इसको F P T P system बोलते हैं। और इनको राउंड करना आपने बड़ी इंपॉर्टेंट है ये बातें ये, ठीक है। In the electoral race the candidates who is ahead of others, electoral rail race में जो व्यक्ति सबसे आगे होता है चुनाव की दौड़ में, who crosses the winning post first of all, जिसने पहले जिसने, अ, सबसे पहले जो विनिंग पोस्ट है उसको पार किया, क्राइटेरिया को पार किया, इज़ द विनर, वही विनर कहलाता है। This method is also called the plurality system, इसको प्लूरिटी सिस्टम भी बोलते हैं। प्लूरिटी जहाँ पे प्लूरल संख्या में, बहुसंख्या में लोग हैं, ऐसे प्लूरिटी बहुसंख्यक प्रणाली भी इसको कहा जाता है। This is the method of election prescribed by the constitution, यही इलेक्शन का मेथड है जिसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है। और अमेंडमेंट है जो वो लोग करते हैं, जो प्रतिनिधि करते हैं, इसमें एग्जीक्यूटिव्स करते हैं और लेजिस्लेचर करती है, सॉरी लेजिस्लेचर उसमें प्रतिनिधि अमेंडमेंट करती है। Let us now go back to our one, to our example. एक हमारा एग्जाम्पल है उसके पास वापस फिर दोबारा चलते हैं। क्या एग्जाम्पल था जो वो, the Congress party won greater share of seats than its shares of votes because in many of the constituencies in which its candidates won they secured less than 50% of the votes. Elections फिर भी जीत गए, हालाँकि इसके कैंडिडेट्स को क्या है 50% से भी ज़्यादा वोट है, वो कम वोट है वो मिली हैं, और फिर भी वो इलेक्शन जीत गए। The Congress party won greater share of seats, ज़्यादा संख्या की सीटें फिर भी जीत गई। In spite of that the candidates secured only less than 50% of votes. In spite of that they were, uh, able, they manage to win maximum number of seats in the Lok Sabha, and that is almost 80% of seats at that time in 1984. If there are several candidates, the winning candidate often gets much less than 50% of the votes. The votes that go to all the losing candidates go waste. जो हारने वाले हैं उनके जो वेट गई, वोट्स गई तो वो वेस्ट है, उनका कोई मूल्यांकन नहीं किया जाता। For those candidates और parties get no seat from those votes, क्योंकि उनसे न तो उनको कोई वोट मिलती है, न उनसे उन, उन वोटों के आधार पर न उनको कोई पद मिलता है, कोई सीट मिलती है और न उसकी कोई मान्यता होती है। Suppose a party gets only 25% of the votes in every constituency, but everyone else gets less than votes. In that case, the party could win all the seats with only 25% votes or less than. मान लीजिए किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में 25% वोट प्राप्त करने वाला कैंडिडेट है, वो सबसे ज़्यादा वोट उसने प्राप्त किया और 25% जिस कैंडिडेट ने वोट्स प्राप्त किए, बाकी जो दूसरी पार्टी है उन्होंने 25 से भी कम प्राप्त किए हैं वोट्स, फिर भी वो 25 वोट परसेंट वोट प्राप्त करने वाला जो वो जनता का रिप्रेजेंटेटिव बनता है, वहाँ की जनसंख्या का रिप्रेजेंटेटिव बनता है। प्रोपोर्शनल Representation, इसके बारे में बच्चों कल को पढ़ेंगे। I think that's enough for today. तो बेटा इसको बार-बार रीड करें, समझें, वीडियो देखें, और जो जब तक आप खुद रीड नहीं करोगे तब तक आप अच्छे तरीके से उसको नहीं कर पाओगे। ये मैं बार-बार बोल रहा हूँ, केवल लेक्चर सुनने से, वीडियो सुनने से सब कुछ नहीं होता, पढ़ना पड़ेगा, ये ज़रूरी है। खुद रीड करें, अंडरलाइन करें, कोई समस्या है, कोई पॉइंट क्लियर नहीं हो रहा, समझने में कोई दिक्कत है, बेटा ये चीज़ आप करें। मीडियम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, whether you read English in English medium और चाहे आप in Hindi medium you studying, there is no much difference between the medium. The more important is that you gain knowledge and you are able to write whatever is asked to you in the examination. That should be the must, that, that, that is um, most important and that should be done by you easily. आप easily जो attempt कर पाए उस मीडियम को आप चुनेंगे। थैंक यू बेटा, have a nice day, may God Saraswati bless you. Thank you.